अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं Hot News Studio और Hot News Studio की जानिब से एक अहम खबर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आज एडवोकेट jibran nasir की pmc के खिलाफ MDCAT के हवाले से एक हियरिंग थी और आज क्या हुआ वो उन्होंने बताया अपनी tweet पे, जो आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। Hashtag MDCAT. Today, our case was ripe for final arguments, but PMC lawyer requested time due to having another case before a different court. Now, Honorable Sindh High Court has fixed our case final arguments on 12th February. Our case is not for recheck or grace marks, but for reconduct due to out of syllabus. इसका मतलब ये है कि आज जो है उनका केस को फाइनल आर्गुमेंट की तरफ पकने जाना था, मतलब उनका केस बस फाइनल आर्गुमेंट्स ही होने वाले थे, मतलब एक या दो हियरिंग के अंदर ये ख़त्म हो जाने वाला था ये केस। पर pmc के लॉयर ने टाइम मांगा क्योंकि उसके पा, उनके पास एक और अदर दूसरा भी एक केस था और वो भी दूसरे कोर्ट के अंदर। इसके ऊपर sindh high court ने केस के फाइनल आर्गुमेंट्स को फिक्स कर दिया 12 फरवरी को। अब ये हमारा केस, उन्होंने आखिर में ये बताया कि उनका केस जो है वो रीचेक या ग्रेस मार्क्स का नहीं है, वो डायरेक्ट रिकंडक्शन का है। फिर उसके बाद उन्होंने एक और tweet की जो आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। 18 question were out of Sindh FSC syllabus, student compared to Punjab had a much tougher paper. Result 3400 plus stu- Punjab student got more 90% in MDCAT, whereas only 34 Sindh student got the, got that score. This case has to be pursued to fix PMC, otherwise student will suffer in future. इसका मतलब ये है कि वो बता रहे हैं 18 क्वेश्चन जो थे वो सिंध के एफएससी सिलेबस से बाहर थे। स्टूडेंट जिनके अगर हम कंपेयर करें पंजाब के साथ, उनके लिए उनके हमारे हमारा हमारे लिए ये पेपर और ज़्यादा टफर था, जबकि पंजाब वालों के लिए थोड़ा आसान था। रिजल्ट क्या हुआ कि 3400 प्लस पंजाब के स्टूडेंट को ज़्यादा 90% आए और सिंध में सिर्फ 34 स्टूडेंट के ही 90 प्लस परसेंट आ गए। This case has to be pursued to fix PMC, otherwise student will suffer in future. उन्होंने कहा ये केस ज़रूर इसका नतीजा आना चाहिए इस केस का और ये होना भी चाहिए और इसका फैसला ही स्टूडेंट, अगर इसका फैसला सही नहीं आया तो स्टूडेंट सफ़र करेंगे फ्यूचर के अंदर।
तो अब क्या होने वाला है सबके बारे में जानने के लिए ख़ास तौर पे क्या 12 फरवरी को अगर एडवोकेट jibran nasir के हक में फैसला आ जाता है तो यहाँ पे तो इन्होंने डायरेक्ट रिकंडक्शन की डिमांड की है, तो क्या होगा? क्योंकि sindh high court ने तो कहा है कि किसी भी मोमेंट पे इस केस का फैसला अगर आज एडवोकेट जिब्रान के हक में चला जाता है तो पूरा प्रोसेस रिवर्सिबल होगा, रिकंडक्शन होगी। तो क्या पूरा MDCAT का प्रोसेस वापस होगा, फिर सारे एडमिशन वापस होंगे? सब के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तमाम तलबा इस बात से आगाह हो जाएं कि अब उनके साथ क्या होने वाला है। शुक्रिया।